दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आपका पहले pu paint या फिर डीको पेंट हुआ है सिंपल सा, और उसके ऊपर आपको पॉलिश वाली लुक देनी है तो वह लुक कैसे दी जाएगी, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो हम इसमें एनसी पेंट का प्रयोग करने वाले हैं, एनसी पीओ रेड का, क्योंकि हम इसके ऊपर रेड कलर की पॉलिश करेंगे। बाकी अगर आपको दूसरा कलर करना है तो दूसरा भी कर सकते हैं, ब्राउन करना है तो इसके ऊपर ब्लैक से रेसा बनाना पड़ेगा, क्योंकि इस पर पहले ब्राउन कलर का ही पेंट हुआ है। इस पर मैंने ब्रश से pu paint किया था, उसकी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, वहां पर जाके आप देख सकते हैं। तो अभी हमें इसके ऊपर रेसा बनाना है। ये हमारे पास पीओ रेड एनसी पेंट है। इसको पतला करने के लिए इसमें एनसी थिनर मिक्स होता है। एक लीटर में लगभग आधा लीटर तक एनसी थिनर पड़ेगा। बाकी कंपनी के हिसाब से इसमें थिनर कम ज़्यादा हो सकता है। सबसे पहले आपको अपने पेंट के ऊपर जहाँ पर भी पेंट हुआ हो वहाँ पर 600 नंबर का या फिर 400 नंबर का रेगमाल मारना पड़ेगा दबा के, ताकि जो डस्ट वगैरह जमी हो वह सारी निकल जाए। इस तरीके से दबा के रेगमाल लगा देना है। इस पर कंपाउंड भी हुआ है पहले, तो कंपाउंड को हटाने के लिए हमें थिनर का प्रयोग करना पड़ेगा। पहले हम इसमें रेगमाल लगा लेते हैं, रेगमाल से साफ़ कर लेते हैं। उसके बाद में एनसी थिनर लेके इसको साफ़ कर देंगे, ताकि जो कंपाउंड के निशान होंगे वो सारे चले जाएंगे। देखिए इस तरीके से पूरी पेंट को साफ़ कर लेना है और फिर हमें इसके ऊपर रेसा बनाना है। रेसा बनाने के लिए हम रेड पेंट का प्रयोग करने वाले हैं। बाकी अगर आपको ब्राउन लुक चाहिए तो उसके लिए आप ब्लैक पेंट का प्रयोग कर सकते हैं, ब्लैक एनसी पेंट या फिर आप pu paint का भी प्रयोग कर सकते हैं इसके ऊपर। और ये मैंने कपड़ा लिया है मलमल का, और इस तरीके से इसके ऊपर रेसे बनाने हैं। जिस तरह से भी रेसे आपको चाहिए हो पतले मोटे, उस तरीके से इसके ऊपर रेसा बना सकते हैं आप। इसके हमें दो तीन हाथ मारने पड़ेंगे रेसे के। बाकी अगर आपका एक बार में ही सेट हो जाता है तो एक बार में भी सेट कर सकते हैं रेसे। ये हमारा दूसरा कोड है। ये देखिए इस तरीके से ये PU PU red NC paint है जिससे हम रेसा बना रहे हैं। अभी रेसा बन गया है हमारा। अब इसको थोड़ा सूखने के लिए छोड़ देंगे आधा घंटा लगभग, और उसके बाद में हम इसके ऊपर ग्लोसी अप्लाई करेंगे। आप इस पर पीयू ग्लोसी भी मार सकते हैं और मेलामाइन ग्लोसी भी मार सकते हैं। हम इसमें मेलामाइन ग्लोसी का ही प्रयोग करने वाले हैं। ये मेलामाइन ग्लोसी है। इसको बनाने का तरीका है एक लीटर में 100 ग्राम हार्डनर और 200 ग्राम तक मेलामाइन थिनर। तो हमने ये बना लिया है। हम इसको कपड़े से मारने वाले हैं, मलमल कपड़े से। बाकी अगर आपके पास स्प्रे गन अवेलेबल है तो आप स्प्रे गन से भी मार सकते हैं। स्प्रे गन से आपको ज़्यादा बढ़िया फिनिशिंग मिलेगी, बाकी कपड़े से उतनी बढ़िया फिनिशिंग नहीं आ पाती है, फिर भी ग्लोसी फिनिश हो ही जाएगी इसकी। और ज़्यादा फिनिश के लिए आप इसके ऊपर कंपाउंड भी कर सकते हैं। ये देखिए एक कोट हो गया है हमारा। सूखने के बाद में हम इसके ऊपर डबल कोट लगाएंगे।
ये सूख गया है हमारा भी, हम इसके ऊपर डबल कोट लगा रहे हैं। और अगर आपको कंपाउंड करना है तो जब ये कोट सूख जाएगा तो उसके ऊपर आप रेगमाल लगा के 600 नंबर, 1000 नंबर, 2000 नंबर इसके ऊपर आप कंपाउंड कर सकते हैं। कंपाउंड करने की वीडियो हमारे चैनल पर पड़ी हुई है। अगर आपको देखना है कि कंपाउंड कैसे होता है तो आप चैनल पर जाके देख सकते हैं, वहाँ पर आपको हर प्रकार की वीडियो मिल जाएंगी कंपाउंड की। तो अभी ये पूरा हमारा फिनिश हो चुका है, इसकी लुक हो गई है बिल्कुल पॉलिश वाली, ये देख सकते हैं आप, रेड टोन पे है ये पॉलिश। तो उसी तरह की नई नई वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। Thanks for watching.